दोस्तों, टोयोटा किर्लोस्कर मोटर ने लंबे इंतजार के बाद अपनी फॉर्च्यूनर का फेसलिफ्ट मॉडल लॉन्च कर दिया है। फॉर्च्यूनर अपने सेगमेंट की लोकप्रिय कार है। यही कारण है कि कंपनी ने इसके फेसलिफ्ट मॉडल में वो सारे अपडेट्स दिए हैं जो इसकी सबसे बड़ी प्रतिद्वंदी फोर्ड एंडेवर को मिले हैं। तो आज हम आपको इसी गाड़ी के बारे में पूरी डिटेल देने वाले हैं, तो बने रहिएगा हमारे साथ, पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Real Auto News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से कर दीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिए। वेल, टोयोटा ने अपनी नई फॉर्च्यूनर को रेगुलर और लेजेंडर वर्जन में उतारा है। इसका लेजेंडर वर्जन काफी अग्रेसिव है। वहीं इसके स्टैंडर्ड वर्जन में स्लीक हेडलैम्प्स, नई ग्रिल, नया बम्पर और नया बम्पर स्प्लिटर भी दिया गया है। कुल मिलाकर अगर हम बात करें तो पुराने वर्जन की तुलना में नई फॉर्च्यूनर देखने में और भी स्टाइलिश और अग्रेसिव है। इसके अगर हम परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो कंपनी ने इसमें पेट्रोल और डीजल दोनों ही इंजन ऑप्शंस दिए हैं। इसका 2.7 लीटर पेट्रोल इंजन 164 bhp की मैक्सिमम पावर और 245 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क जनरेट करेगा। वहीं इसका 2.8 लीटर VGD diesel engine 204 bhp की मैक्सिमम पावर और 500 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क जनरेट करेगा। टोयोटा ने अपनी फॉर्च्यूनर का इंजन भी अपग्रेड कर दिया है, जिससे अब पहले की तुलना में इसमें ज्यादा पावर मिलेगी। इसका लेजेंडर वर्जन केवल ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में ही उपलब्ध है और इसका स्टैंडर्ड वर्जन में ऑप्शनल फोर बाई फोर सिस्टम भी उपलब्ध है। हालांकि लेजेंडर में आपको फोर बाई फोर सिस्टम नहीं मिलेगा। अब कीमत की मैं बात कर लूँ तो कंपनी ने इंडियन मार्केट में शुरुआती एक्स शोरूम कीमत चार लाख दस हजार रुपए रखी है, जो कि मॉडल बढ़ने के साथ साथ सात लाख रुपए तक चली जाएगी। आपको ये कार कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइए। साथ ही साथ अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।